नमश्कार मेरे चानल में आपका स्वागत है आज मैं आपको कौन बास्किट्स बनाना सिखाऊंगी इसको बनाने के लिए आपको छे ब्रेड स्लाइसेश चाहिए आप उन्सब को गोल आकार में काट लीजिए एक कटूरी की सहायता से या फिर एक कुकी कटर की सहायता से इस तरह जब वो गोल कर जाएंगी तो एक बेलन की सहायता से उनको अच्छे से रोल कर दीजिए मितलब दबा दीचे के फिर आप एक बोल ले लीजिए उसके अंदर आपको सबजिया डालनी है गोलडन कॉन डालने है शिमला मिच टालनी है प्यास डालना है टोमाटर डालना है इन सबको मैंने एक चुथाई कप में लिया है फिर इसमें हम आदा जब मच काली मिच डालेंगे आदा जब मच चार्ट मसाला डालेंगे और थोड़ा सा नमक डालेंगे उसे अच्छे से मिला लीजिए इसके बाद हमें एक बेकिंग ट्रे लेंगे और जो हमने गोल आकार में ब्रेट काड़ी थी उसको मफिन कपस के अंदर अच्छे से ध्यान से डाल दीजिए अधर ध्यान जाए कि जब आप इसको अंदर रोल कर रहे हों तो अच्छे से फोल्ड आएं ब्रेट के अब हम मिक्स्चर लेंगे जो हमने सबजियों का बनाया था और उसके अंदर थोड़ा कैच्छप डाल देंगे इस मिक्स्चर को आप ध्यान से इन बास्केट के अंदर डाल दीजिए फिर हम इस पे थोड़ा चीज डालेंगे मैंने मौजरला चीज यूज किया है यह आपकी मर्जी है आप डालना चाहें या ना डालना चाहें यह बेक करने के लिए रेडी है आपको प्री हीटेड अवन के अंदर इसे 10 मिनट के लिए बेक करना है 180 डिग्री सेल्सियस पे तो यह बास्कित आपकी बेक हो चुकी है चीज अच्छे से मेल्ट हो गई है और ब्रेड भी करारी हो गई है तो यह खाने के लिए अब रेडी है होप आपको मेरी यह रेसिपी पसंद आई इसे देखने के लिए बहुत बहुत धन्यावाद